Hi everyone, welcome to civils maestro. आज फोर्थ सितंबर से सेवेंथ ऑफ सितंबर 2022 तक का करंट अफेयर एनालिसिस करेंगे। पहली न्यूज़ आइटम जो हम डिस्कस करेंगे वो है हेनले डार्क स्काई रिजर्व के बारे में। सो, एक डार्क स्काई रिजर्व एस्टैब्लिश किया जा रहा है लद्दाख के हेनले नाम के विलेज में। सो, पहले देख लेते हैं कि डार्क स्काई होता क्या है। डार्क स्काई रिजर्व किसी ऐसे लैंड के एक स्ट्रेच को बोला जाता है जहाँ पे आउटसाइड लाइट, आर्टिफिशियल लाइट की इंटरफेरेंस बहुत कम होती है। इन अ सेंस कि वहाँ पे आर्टिफिशियल लाइट का पोल्यूशन बहुत ज़्यादा कम होता है। इनफैक्ट वहाँ पे पॉलिसीज़ ही इस हिसाब से बनाई जाती हैं कि वहाँ पे कम से कम उस एरिया में आउटसाइड आर्टिफिशियल लाइट एंटर कर सके। सो एक M O U, memorandum of understanding sign किया जा रहा है यूनियन टेरिटरी एडमिनिस्ट्रेशन इन सेंस कि Ladakh autonomous hill development council के बीच में और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स के बीच में। ये इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ एस्ट्रोफिजिक्स जो है ये बेंगलुरु में बेस्ड है। तो अब क्या है कि ये जो डार्क स्काई रिजर्व बनाया जाएगा हेनले में, ये department of science and technology D S T, D S T एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डिपार्टमेंट है, ये इसको सेटअप करेगा और ये जो रिजर्व बनेगा ये चांगथांग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का पार्ट होगा। डार्क स्काई रिजर्व जो है इसको नाइट स्काई रिजर्व भी बोला जा सकता है। उसके अलावा ये वर्ल्ड की one of the world highest located sites है। ये जो बनने के बाद ये वर्ल्ड की हाईएस्ट लोकेटेड साइट होगी ऑप्टिकल गामा रे और इंफ्रारेड टेलीस्कोप की। इससे ज़्यादा ऊपर ऊंचाई पे इतना बड़ा रिजर्व कभी भी, मतलब इतनी बड़ी ऑब्जर्वेटरी अर्थ पे और कहीं पे नहीं है। इंडिया में सबसे लार्जेस्ट है और सबसे हाईएस्ट भी। सो डेसिग्नेशन देख लेते हैं कि इंटरनेशनल डार्क स्काई एसोसिएशन है एक, जो डार्क स्काई एरियाज़ को, इंटरनेशनल डार्क स्काई प्लेसेस को डिक्लेयर करती है। सो यूएस में बेस्ड एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है ये, जो इंटरनेशनल प्लेसेस को international dark sky places declare करती है, डार्क स्काई पार्क या फिर सेंचुरी रिजर्व। और इसके लिए इसने स्पेसिफिक क्राइटेरिया बनाया हुआ है, जो भी प्लेस उस क्राइटेरिया को फुलफिल करती है तो उसको डार्क स्काई प्लेस डिक्लेयर कर दिया जाता है। वर्ल्ड में फर्स्ट जो डार्क स्काई प्लेस डिक्लेयर की गई थी वो मिशिगन स्टेट में थी। यूएस में एक प्लेस स्टेट है मिशिगन, तो उसमें एक लेक हुडसन के पास, lake Hudson state recreation area था, जिसको dark sky reserve first time declare किया गया था 1993 में। उसके बाद बहुत सारे डार्क स्काई रिजर्व्स वर्ल्ड में बने हैं और एग्जिस्ट करते हैं। इंडिया में, हालांकि इंडिया में अभी तक कोई भी डार्क स्काई रिजर्व नहीं है और ये जो ले वाला है ये फर्स्ट डार्क स्काई रिजर्व है। अब हेनले को ही क्यों चूज़ किया गया है? Because Henle जो है वो वर्ल्ड की one of the most optimal sites है फॉर एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन, कि एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेशन करने के लिए, ऐसी रिसर्च के लिए one of the most optimal sites है ये वर्ल्ड में, क्योंकि यहाँ पे क्लाउडलेस स्काईज होते हैं, यहाँ पे एटमॉस्फेरिक वाटर वेपर्स की कंसंट्रेशन बहुत कम होती है। उसके अलावा ये साइट जो है ये ऑप्टिकल इंफ्रारेड सब मिलीमीटर मिलीमीटर सब तरीके की वेवलेंथ में ये जो लिस्ट की गई हैं, इन वेवलेंथ्स में हम ऑब्जेक्ट्स को स्टडी कर सकते हैं। यहाँ पे नाइट्स ज़्यादा क्लियरर होती हैं क्योंकि पोल्यूशन कम होता है, पहली बात तो लाइट का पोल्यूशन कम होता है, इन जनरल पोल्यूशन कम होता है, एरोसोल की कॉन्सेंट्रेशन काफ़ी कम होती है, अनइंटरप्टेड मानसून होने की वजह से यहाँ पे काफ़ी ड्राई कंडीशंस प्रिवेल करती हैं और क्लाउडलेस नाइट्स होती हैं, जिसकी वजह से ये एक ऑप्टिमम जगह है ऐसी ऑब्जर्वेटरी बनाने के लिए। तो ये था डार्क स्काई रिजर्व के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है वो खुरकी के बारे में है। खुरकी सबसे पहले समझना है, न्यूज़ आइटम को समझने से पहले देखते हैं खुरकी होता क्या है। सपोजिटली एक केस, एक एग्जांपल से देखते हैं कि एक पर्सन है ए, ए पर्सन किसी भी मनी लेंडर के पास जाता है, मनी लेंडर के पास जाता है या फिर बैंक के पास जाता है या फिर कमीशन एजेंट्स के पास जाता है। सपोजिटली ये इन लोगों से पैसा लेता है कुछ, और पैसा देने के बदले इसको कुछ कोलेटरल देना पड़ता है। हर पर्सन को कोई अगर उसको लोन लेना है तो उसके बदले उसको कोलेटरल देना पड़ेगा। सपोजिटली वो पर्सन अपने एसेट्स या लैंड जो है उसको वहाँ पे प्लेज कराता है कि मतलब अगर वो अपने लोन की भरपाई नहीं कर पाता है तो उसकी जो लैंड है उसको, जो मोर्टगेज उसने रखी है कोलेटरल की फॉर्म में रखी है, उसको अटैच कर लिया जाएगा। सो, वो कुछ लैंड वहाँ पे प्लेज कर देता है सपोजली। लेकिन नेक्स्ट टाइम क्या होता है कि ये वन ईयर का मान लो उसको टाइम पीरियड दिया जाता है कि इसके बाद इसको अपना पूरा लोन चुकता करना पड़ेगा, और सपोजिटली ये जो ए पर्सन है ये अपना लोन पूरा नहीं कर पाता है, तो उस केस में जो मनी लेंडर है या बैंक है या कमीशन एजेंट्स हैं, इनके पास राइट होता है कि ये जो इसके प्लेज्ड एसेट हैं, मतलब जो इसने गिरवी रखा हुआ सामान है, इसको ये कोर्ट में केस फाइल करके वो मनी लेंडर इसकी सारे के सारे एसेट्स को अटैच करवा सकता है जो उसने प्लेज किए थे। ठीक है, तो इसको बोलते हैं खुरकी कर देना। जब एक ही ज़मीन को अटैच कर लिया जाता है या फिर उसकी ऑक्शन कर दी जाती है, नीलामी कर दी जाती है, तो उसको खुरकी बोलते हैं। खुरकी means attachment of farms land already pledged to the money lending institution और individual in case of loan default. कि लोन डिफॉल्ट के करने के केस में जब उसके एसेट्स को अटैच कर लेते हैं या ऑक्शन कर देते हैं तो उसको खुरकी कहते हैं। बैंक कर सकता है खुरकी, प्राइवेट मनी लेंडर्स कर सकते हैं, कमीशन एजेंट्स कर सकते हैं, इन सब के पास राइट होता है कि टाइम टू टाइम ये खुरकी कर सकते हैं। अभी एक farmer who had been sitting on dharna against khurki order for his land based on court case filed against him by the money lender. Actually इस पर्सन ने लोन लिया था मनी लोकल मनी लेंडर से, जब ये लोन चुकता नहीं कर पाया था तो उसने मनी लेंडर ने कोर्ट केस फाइल किया था और कोर्ट केस फाइल करने के बाद इसको कोर्ट ने खुरकी का ऑर्डर इशू कर दिया था because वो लोन नहीं रीपे कर पा रहा था। सो वो पर्सन जो धरना लगा के काफ़ी टाइम से बैठा था उसने सुसाइड किया है, इसीलिए ये न्यूज़ जो है वो आज आई है, तो हमें इसका बैकग्राउंड समझना ज़रूरी था। सो, अब खुरकी बेसिकली हमने देख लिया कि खुरकी होती क्या है। अब खुरकी को क्योंकि ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है तो इसको बैन करने के लिए काफ़ी पहले भी एफर्ट्स हुए हैं। 2017 ने पंजाब ने सेक्शन 67 ए कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का सेक्शन 67 ए जो है इसको अबॉलिश कर दिया था। Section 60 A of Punjab cooperative societies basically है क्या कि इसमें ये कोऑपरेटिव्स को राइट होता है कि जब कोई पर्सन उनसे लोन लेता है और अगर वो लोन नहीं दे पाया है तो जो भी उसने लैंड मोर्टगेज की है उसको ऑक्शन करवाया जा सकता है। सो 67 ए मोर्टगेज वाला जो था, मतलब ऑक्शन मोर्टगेज को ऑक्शन करने वाला जो राइट था, इन द सेंस कि जो ज़मीन उसने गिरवी रखी है उसको नीलामी करने वाला जो क्लॉज था उसको अबॉलिश कर दिया गया था 2017 में। लेकिन उसमें सिक्सटी थ्री बी और सिक्सटी थ्री सी जो सेक्शन है उनको ड्रॉप नहीं किया गया था। सिक्सटी थ्री बी और sixty three section, sixty three C जो है ये कहते हैं कि उस पर्सन की जो लैंड है उसको अटैच किया जा सकता है। ऑक्शन को अबॉलिश कर दिया था लेकिन अटैचमेंट को अबॉलिश अभी नहीं किया था। सो, जिसकी वजह से फार्मर को अभी भी खुरकी के ऑर्डर कोर्ट से इशू करवा के मनी लेंडर्स लेके आ रहे थे, उसको खुरकी के ऑर्डर्स आई जा रहे थे। सो, एक पंजाब को हरियाणा हाईकोर्ट में 2018 में एक प्ली फाइल की गई थी जिसके चलते ये डिमांड रखी गई थी कि खुरकी को कम्प्लीटली बैन किया जाए। अब एग्जीक्यूशन ऑफ खुरकी होती कैसे है, ठीक है। सो खुरकी सबसे पहले क्या होता है कि खुरकी का ऑर्डर एग्जीक्यूट करने के लिए section 80 of C P C, C R P C, civil procedure code 1908 में जो आया था, 1908 वाला सी आर पी सी जो है उसके सेक्शन 60 में इसका प्रोसीजर है। सो, इसमें क्या है कि सबसे पहले जो भी लैंड एक पर्सन ने प्लेज की गई, पी प्लेज की होती है बैंक को या मनी लेंडर को, वो जो लैंड है सबसे पहले वो बैंक के नाम, मतलब जब खुरकी होती है तो वो लैंड जो है वो बैंक के नाम या फिर मनी लेंडर के नाम पे रजिस्टर हो जाती है, या तो उसके नाम पे रजिस्टर हो जाएगी। अदरवाइज वो पर्सन जो है मनी लेंडर या बैंक जो है वो उस लैंड को ऑक्शन करवा के अपना पैसा भी रिकवर कर सकता है। So process begin after the money lender move to the court. पहले तो उसने लैंड मोर्टगेज किया, उसने अपना गिरवी पे रखा, गिरवी रखा सामान, अपनी ज़मीन गिरवी रखी। अब मान लो कि वो पर्सन अपना लोन जो है वो पे नहीं कर पाया है, तो सबसे पहले क्या करता है कि मनी लेंडर कोर्ट केस करता है, मनी लेंडर कोर्ट में जाता है, फिर कोर्ट उसको ऑर्डर इशू करता है। कोर्ट के ऑर्डर इशू करने के बाद अगर कोर्ट ऑर्डर इशू कर देता है तो फार्मर के जो एसेट्स हैं जैसे कि उसकी लैंड या उसका ट्रैक्टर जो भी उसने मोर्टगेज किया था उसको ऑक्शन कर दिया जाता है या फिर उसको अटैच कर लिया जाता है as per section 60 of C R P C. So ये खुरकी के बारे में था। Next news item V O Chidambaram के बारे में है। प्राइम मिनिस्टर ने अभी, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं जो, उन्होंने अभी ट्रिब्यूट पे किया है वी ओ चिदम्बरम को। ये एक फ्रीडम फाइटर थे वी ओ चिदम्बरम पिलाई, उनकी बर्थ एनिवर्सरी पे उनको ट्रिब्यूट पे किया है। सो वी ओ चिद, जो वी ओ चिदम्बरम पिलाई है, वेलियाप्पन उलंगथन, उलंगाथन चिदम्बरम जो है, इनका बर्थ 1872 में हुआ था तिरुनेलवेली डिस्ट्रिक्ट ऑफ तमिलनाडु में। इनको कपालोटिया तामिझान और द तमिल हेल्समैन भी बोला जाता है। ये एक बहुत प्रोमिनेंट लॉयर थे, ये ट्रेड यूनियन लीडर थे, उसके अलावा इंडियन फ्रीडम फाइटर थे एंड इंडियन नेशनल कांग्रेस के एक बहुत इंपॉर्टेंट लीडर थे। इन्होंने कोरल मिल के वर्कर्स को मोबिलाइज किया था, जिसके चलते इन्होंने सोशल बेस एक्सपैंड किया था। स्वदेशी मूवमेंट 1906 वाली जो स्वदेशी मूवमेंट थी उस टाइम पे वर्कर का बेस को इसमें इंक्रीज किया था। 1906 में स्वदेशी मूवमेंट के पार्ट में इन्होंने स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी बनाई थी और ये जो कंपनी स्वदेशी स्टीम नेविगेशन कंपनी बनाई थी ये ब्रिटिश की British Indian steam navigation company की मोनोपोली को तोड़ा था इसने। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्शन था, मतलब एक इंपॉर्टेंट एक टाइम, मतलब एक इंपॉर्टेंट एक एग्जाम्पल सेट किया था इन्होंने। उसके अलावा उन्होंने दो स्टीमशिप्स परचेज की थी, S S Gallia and S S Lavoy for steam navigation, Swadeshi steam navigation company. Steam navigation company के लिए इन्होंने ये दो शिप्स भी खरीदी थी। एंड इन्होंने फर्स्ट शिपिंग सर्विस जो है टूटीकोड़ी पोर्ट से कोलंबो पोर्ट तक इन्होंने किया था, opposite against the opposition of British government and trader. British government और ट्रेडर्स के अपोज करने के बावजूद इन्होंने ये शिपमेंट टूटीकोड़ी से कोलंबो तक भेजी थी। और उसके बाद इनके ऊपर सेडिशन के चार्जेस लगाए गए थे ब्रिटिश कॉलोनियल गवर्नमेंट ने। फाइनली इनको जो है लाइफ इम्प्रिजनमेंट इनको दे दिया था और इनका बैरिस्टर का जो लाइसेंस था वो रिवोक कर दिया था। उसके अलावा पॉलिटिकल लाइफ इनकी कैसे थी कि वी ओ चिदम्बरम पिलाई जो थे उन वो बाल गंगाधर सपो जो बाल गंगाधर तिलक हैं उनको सपोर्ट करते थे और मिलिटेंट विंग विंग जो है आईएनसी का उसको भी वो सपोर्ट करते थे। इन्होंने 1907 वाले सूरत कांग्रेस सेशन में पार्टिसिपेट किया था सुब्रमण्य भारती के साथ and he was also the earliest to start Dharma Sangh Nesavutchalai, ठीक है, मतलब ये हैंडलूम इंडस्ट्री के लिए इन्होंने ये स्टार्ट किया था। और उसके अलावा इन्होंने स्वदेशी स्टोर भी सेटअप किए थे for the sale of Indian made things. तो इंडियन मेड थिंग्स को इंडियन पीपल को बेचने के लिए इन्होंने स्टोर्स भी इस्टेब्लिश किए थे, हैंडलूम इंडस्ट्री भी इस्टेब्लिश की थी। उसके अलावा इन्होंने मेजर रोल प्ले किया था, he played a lead role in many institution, जैसे कि नेशनल गोडाउन में, ठीक है, Madras agro industrial society limited और द देशभिमान संगम, इनमें भी इन्होंने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। इंडिया का जो एक मेजर पोर्ट है टूटीकोड़ी पोर्ट ट्रस्ट, वो इन्हीं के नाम पे V O Chidambaram Pillai Tuticorin port trust इन्हीं के नाम के ऊपर बना हुआ है। सो मेजर यहाँ से जो टेक अवे है वो ये है कि ये एक बहुत बड़े इंडिया के फेमस इंडस्ट्रियलिस्ट थे जिन्होंने इंडियन नेशनल कांग्रेस में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था और स्वदेशी मूवमेंट ये काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थे। सो, इन्होंने इनिशियली बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था, जैसे कि पहली हैंडलूम बनाई, मतलब इन्होंने इंडिया में इनिशियल फेज में हैंडलूम्स बनाई थी, उसके अलावा स्टीम नेविगेशन कंपनी बनाई थी, अपनी शिपमेंट भेजी थी, ठीक है, और बाल गंगाधर तिलक को सपोर्ट किया था, सूरत सेक्शन में सेशन में पार्टिसिपेट किया था। This is the take away from this, ठीक है। नेक्स्ट जो है न्यूज़ आइटम वो है इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक्स डिसेलरेटर के बारे में। सो, इसरो ने, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने successfully inflatable aerodynamic decelerator technology को टेस्ट किया है रोहिणी 300 साउंडिंग रॉकेट के ऊपर, जो कि Thumba equatorial rocket launching station के ऊपर है। Thumba equatorial rocket launching station जो है ये इक्वेटोरियल ऑर्बिट में रॉकेट लॉन्च करने के लिए बेसिकली यूज़ किया जाता है। तो रोहिणी के ऊपर उन्होंने इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसेलरेटर टेक्नोलॉजी को यूज़ किया है। अब इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक डिसेलरेटर टेक्नोलॉजी है क्या? ये एक टेक्नोलॉजी है जिसको यूज़ सपोजिटली एक हमारा कोई भी पेलोड जब अर्थ के एटमॉस्फेयर में री एंटर करता है, मतलब रॉकेट जो है वो अर्थ के एटमॉस्फेयर में जब री एंटर करता है तो उसको मतलब सेफ लैंडिंग करवाने के लिए काइंड ऑफ, ताकि वो पेलोड को लेके सेफली लैंड करे किसी भी एटमॉस्फेयर में, तो उसके लिए एक सिस्टम है। इसमें क्या किया जाता है कि इसमें एक स्पेसिफिकली जैसे एक मैं एक हाइपोथेटिक एग्जांपल की फॉर्मेट में बनाती हूँ कि जैसे एक बलून जैसी चीज़ होती है कि बलून में हवा भर देते हैं जब वो नीचे आ रहा होता है, मतलब काफ़ी एक ऊपर हाइट के ऊपर सपोजिटली 80 किलोमीटर के हाइट के ऊपर उसमें एक बलून जैसे स्ट्रक्चर में हवा भर देते हैं जो उससे अटैच कर दिया जाता है। तो जब उसमें हवा भर देते हैं तो धीरे धीरे क्या होता है कि उसकी स्पीड जो है वो कम होती रहती है, डिसेलरेट करता जाता है, उसकी स्पीड कम करते जाते हैं। फिर वो धीरे धीरे जब सेफली हमारे ओशन में या किसी ऐसी बॉडी में एंटर कर जाता है, इन द सेंस कि वहाँ पे लैंड कर जाता है, तो धीरे धीरे फिर उसका जो है उस इन्फ्लेशन की थी, पहले क्या था इन्फ्लेट किया था, इन्फ्ले इन द सेंस कि उसमें हवा भरी थी, फिर उसको डिफ्लेट किया जाता है इन द सेंस कि उसमें से हवा निकाल दी जाती है और पेलोड को रिट्रीव कर लिया जाता है। अब देखें कि इन्फ्लेटेबल एरोडायनेमिक्स डिसेलरेटर ये एक टेक्निक है जिसमें एटमॉस्फेरिक एंट्री, मतलब एटमॉस्फेरिक एंट्री ऑफ पेलोड, कि पेलोड को दोबारा एटमॉस्फेयर में जब ऊपर से आ रहा होता है स्पेस में से, तो उसको एटमॉस्फेयर में एंटर करवाने के लिए यूज़ किया जाता है। इसमें क्या होता है कि एक inflatable envelope and an inflatant, एक inflatable envelope in the sense कि एक ऐसा बलून जैसी कोई चीज़, बलून जैसा कोई पैकेट, कोई मतलब फाइबर की बनी हुई कोई चीज़ जो बलून की तरह फूल जाए, और एक फुलाने वाला मटीरियल, ठीक है, जो है उसको यूज़ किया जाता है, ठीक है, इस पूरे प्रोसेस में। IAD was designed and developed by ISRO. ISRO के विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर ने इसको डिज़ाइन किया है। और इसमें ये जो बलून जैसा स्ट्रक्चर है इसको मतलब इसको केवलार फाइबर से बनाया जाता है। केवलार फाइबर बेसिकली एक बहुत एक सिंथेटिक बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और बहुत ज़्यादा हीट रेजिस्टेंट एक फाइबर है, ठीक है। सो ये जो आईएडी है इसको Kevlar fibre coated with polychloropropene इसके साथ इसको बनाया गया है। सो इसमें बेसिकली क्या किया गया कि आई पर्पस क्या है इसका, ये जो है ये ऑब्जेक्ट जब एयर अर्थ के एटमॉस्फेयर में री एंटर कर रहा होता है, ठीक है, प्लंज डाउन कर रहा होता है जब, तो उसको उसकी स्पीड को कम करने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। It systematically reduce the velocity of payload through the aerodynamic drag. तो एरोडायनेमिक ड्रैग से ये पेलोड जो नीचे बहुत तेज़ी से नीचे गिर रहा है उसकी स्पीड को कम कर देता है। वर्किंग अब क्या किया था कि अब जो ये टेस्ट किया गया उसमें 84 किलोमीटर के एल्टीट्यूड पे क्या किया गया था कि ये जो एरोडायनेमिक ड्रैग वाला सिस्टम है इसमें क्या किया गया था, ये जो सिंथेटिक बलून जैसा स्ट्रक्चर है इसको इन्फ्लेट किया था, इसमें हवा भरी थी, ठीक है, और हवा भरी मतलब जो हवा इन द सेंस एयर बोल रही हूँ मैं, वैसे वैसे इसमें फिल क्या किया था, कंप्रेस्ड नाइट्रोजन, ठीक है, जिसको गैस बॉटल में स्टोर किया गया था, तो उस कंप्रेस्ड नाइट्रोजन की हेल्प से इसको फिलअप किया गया था। उसके बाद जब वो जैसे जैसे it descended through the atmosphere, descend करता है वो नीचे एटमॉस्फेयर से पेलोड के साथ, ठीक है, साउंडिंग रॉकेट, तो वो नीचे आता रहता है। और जब वो सी में गिर जाता है आके फाइनली, जैसे इसने सपोजिटली यहाँ पे सी में इसने ये जो पेलोड रॉकेट है ये इसके साथ ये ये डिफ्लेटर है। जब ये सी में एंटर कर जाता है तो उसके बाद उसमें उसके अंदर एक पायरो वॉल्व लगा होता है इसके अंदर। सो इस पायरो वॉल्व को फायर कर दिया जाता है, जिसकी वजह से उसमें से फाइनली जैसे पहले एयर इसमें अंदर भरी थी, अब एयर जो है ये इसमें से बाहर आ जाती है इस वॉल्व से, ठीक है। और ये न्यूमेटिक सिस्टम मतलब ये एयर के इनटेक और आउटटेक, मतलब पहले भरना फिर वापस बाहर निकालना, inflation, inflating and then deflating से आईएडी इस प्रिंसिपल के ऊपर काम करता है, ठीक है। सो ये propulsion, propulsion system centre Valiamala, ठीक है। IAD technology could aid cost effective recovery of the spent rocket stage. तो ये एक इंपॉर्टेंट रोल क्या प्ले कर सकता है कि ये टेक्नोलॉजी को यूज़ करके हम रिकवरी ऑफ, मतलब रॉकेट की जो स्टेज सेफ है, मतलब जो, जो बच गई है, जो, जो अवेलेबल है, उसको सेफली हम रिकवर कर सकते हैं। और इनफैक्ट उसके अलावा किसी भी पेलोड को दूसरे प्लैनेट के ऊपर, जैसे सपोजिटली कि किसी पर्टिकुलर सैटेलाइट को जब हम दूसरे प्लैनेट के ऊपर भेजते हैं तो वहाँ पे कुछ पेलोड उतारना होता है, तो उसको भी सेफली दूसरे प्लैनेट के ऊपर लैंड किया जा सकता है। उसके अलावा ये इंडिया के फ्यूचर मिशंस वीनस पे या मार्स पे जो भी होंगे उनमें भी बहुत हेल्प करेगा। So this was about this news. Next news item जो है वो सुरक्षित भारत इनिशिएटिव के बारे में है। National e governance division N E G D ministry of information technology का जो है माइटी का, सो इसने thirtieth batch of chief information security officers, so chief information security officer का डीप डाइव ट्रेनिंग का थर्टीएथ बैच को होस्ट किया है अभी, ठीक है। और ये जो ट्रेनिंग हो रही है चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑफिसर्स की, ये साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव के अंडर हो रही है। अब बेसिकली साइबर सुरक्षित भारत इनिशिएटिव है क्या? सो साइबर सुरक्षित भारत जो है ये एम करता है basically to ensure awareness about cyber crime, कि साइबर क्राइम के विद रिस्पेक्ट टू हमें ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस क्रिएट करनी है एंड एडिक्वेट सेफ्टी मेजर्स सिखाने हैं चीफ इंफॉर्मेशन सिक्योरिटी ऑफिसर्स को, और फ्रंटलाइन जितना भी IT staff है सारे के सारे गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में, तो उनको नए नए तरीके के जो साइबर अटैक्स हो रहे हैं या फिर नए नए तरीके के जो मतलब, अ, कंप्यूटर बेस्ड वायरसेस जो बन रहे हैं इन अ सेंस कि जिसको यूज़ करके हैकर जो है यूज़ करते हैं गवर्नमेंट का डेटा स्टील करने के लिए। सो इन सारी चीज़ों के with respect to awareness provide करने के लिए ऐसे जो समिट्स हैं या ऐसे, अ, ऐसी मीटिंग्स जो हैं वो कॉन्फ्रेंसेज जो हैं वो होल्ड की जाती हैं गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है। सो साइबर सुरक्षित भारत जो है इंडिया को साइबर अटैक से बचाने के लिए इंडिया की जो फोर्स है, जो फ्रंट लाइन वर्कर हैं, उनको तैयार करने के लिए एक इनिशिएटिव है। The purpose of cyber Surakshit Bharat is to spread awareness, build capacity as well as enable government department, कि उनमें गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स में कैपेसिटी बिल्ड करनी है, उनको एनेबल करना है कि वो जो भी नेसेसरी स्टेप्स हैं सा-, cyber attack resilient IT setup करने में, वो स्टेप्स अर्ली टू अर्ली वो करें।
ठीक है, ऑब्जेक्टिव क्या होगा? Educate and enable the chief chief information security officer, जो सी I S Os हैं, ठीक है, इनको एजुकेट करना है, ठीक है, इनको एनेबल करना है और साथ साथ जो ब्रॉडर IT community है उनको भी एनेबल करना है ताकि वो साइबर वर्ल्ड के इंक्रीजिंग चैलेंजेस को हैंडल कर सके और जो भी साइबर सिक्योरिटी की सिचुएशंस अराइज होती हैं उनको टैकल्स कर सके। उसके अलावा अवेयरनेस क्रिएट करनी है जो साइबर बढ़ते साइबर थ्रेट्स के बारे में कि किस किस टाइप के साइबर थ्रेट आजकल पैदा हो चुके हैं। Deep understanding on key activities, जो नई नई एक्टिविटीज़ हैं उसके ऊपर डीप अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करवानी है, नए इनिशिएटिव्स के बारे में बताना है और जो भी सॉल्यूशंस हैं उनको कैसे उनको टैकल किया जा सकता है उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन लोगों को प्रोवाइड करना साइबर सुरक्षित भारत प्रोग्राम का एक मोटिव है। उसके अलावा बेस्ट प्रैक्टिसेस जो वर्ल्ड में यूज़ होती हैं साइबर अटैक को करने के लिए टैकल, उसके अलावा हमने अपने सक्सेस से या फेलियर से जो भी साइबर स्मार्ट हमने टेक्नोलॉजी सीखी है उसको शेयर करना सबके साथ, ये इस प्रोसीजर का, ये इस इनिशिएटिव का मेन एम है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम जो है वो है वेंचुराइज के बारे में। वेंचुराइज जो है कर्नाटका का एक स्टार्टअप चैलेंज है, ठीक है। So global startup challenge government of Karnataka जो है इसको होस्ट कर रही है। इसके अंडर ये क्या करेगी, किसी भी जो ग्रोथ स्टेज पे हैं, जो स्टार्टअप अभी ग्रो कर रहे हैं उस स्टेज पे जो स्टार्टअप है उनको रिकॉग्नाइज करेगी, रिवॉर्ड करेगी और उनको सपोर्ट करेगी, ठीक है। तो उनको सपोर्ट करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका ने ये एक चैलेंज लॉन्च किया है और ये एक ग्लोबल चैलेंज है पूरे, जिसमें बहुत सारे लोग जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं अराउंड द ग्लोब से। और ये बेसिकली ये जो स्टार्टअप हैं स्पेसिफिकली इसमें एक क्लॉज है कि ये स्टार्टअप मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से होने चाहिए या फिर सस्टेनेबिलिटी रिलेटेड सेक्टर से होने चाहिए। स्टार्टअप चैलेंज जो है ये बेंगलोर पैलेस फ्लैगशिप इवेंट जो कि दो सितंबर सेकेंड ऑफ नवंबर से फोर्थ ऑफ नवंबर 2022 को किया जाएगा, उस फ्लैगशिप बेंगलोर पैलेस इवेंट का पार्ट होगा। इसमें अब क्या होगा, इनिशिएटिव में क्या है, बेसिकली ये इनिशिएटिव जो है ये अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है बडिंग एंटरप्रेन्योर्स को, ठीक है। पूरे के पूरे ग्लोब में जितने भी बडिंग एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है कि वो अपने प्रोडक्ट्स को अराउंड द वर्ल्ड सारे लोग जो हैं वो अपने प्रोडक्ट्स को शोकेस करें और अगर उनके प्रोडक्ट्स प्रॉमिसिंग हैं और उनमें ग्रोथ का पोटेंशियल है तो कर्नाटक का गवर्नमेंट जो है उसको सपोर्ट करेगी। और बेसिकली फोकस मैन्युफैक्चरिंग और सस्टेनेबिलिटी रिलेटेड स्टार्टअप्स के ऊपर होगा। और इसमें क्या होगा कि एक टिपिकली स्क्रीनिंग और सिलेक्शन प्रोसेस होगा, दो मंथ में इनकी स्क्रीनिंग और सिलेक्शन की जाएगी और फाइनली जो विनर होंगे, विनर्स को वन लाख यूएस डॉलर जो है उसकी ग्रांट प्रोवाइड की जाएगी, उनको अवार्ड किया जाएगा। उसके अलावा विनर्स जो होंगे उनको डायरेक्ट एक्सेस होएगी, वो क्लाइंट्स को एग्जैक्ट क्लाइंट्स को डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं, उनको मिल सकते हैं। उसके अलावा एक्सक्लूसिव अपनी पिच दे सकते हैं कि अपना बता सकते हैं कि we are this kind of company and लोगों को अगर इंटरेस्टिंग लगेगा तो लोग उसमें इन्वेस्ट भी करेंगे, ठीक है। इन्वेस्टर मीट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और इसमें बहुत सारे वेंचर कैपिटलिस्ट, एंजल इन्वेस्टर जो हैं इसमें पार्टिसिपेट करेंगे। और ये जो स्टार्टअप चैलेंज है ये तीन राउंड में कंडक्ट किया जाएगा और दो महीने तक ये चैलेंज कम्प्लीटली चलेगा, ठीक है। सो इसमें बेसिकली क्या होगा कि जो भी पर्सन इंटरेस्टेड है उसको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना होगा, फिर ऑनलाइन पिचिंग करना होगा जूरी के सामने, फिर अगर उनको पसंद आएगा तो वो सेलेक्ट कर लिया जाएगा और स्टार्टअप के सिलेक्ट होने के बाद फिर उसमें जो सेक्टर स्पेसिफिक फील्ड एक्सपर्ट्स हैं, जो फील्ड एक्सपर्ट्स हैं, फिर वो उसको पूरा दो मंथ तक उसको एनालाइज करेंगे एंड अकॉर्डिंगली डिसीजन लिया जाएगा। Next news item Ramon Magsaysay awards के बारे में है। अभी लेटेस्ट रैमन मैग्सेसे अवार्ड्स जो हैं वो अनाउंस हुए हैं। रैमन मैग्सेसे बेसिकली फिलीपींस के, ये एक फिलीपींस के प्रेसिडेंट थे 1953 में, उनके नाम पे ये दिए जाते हैं और बोला जाता है कि एक्चुअल में कि रैमन मैग्सेसे को जो टाइम था फिलीपींस का वो गोल्डन एज बोला जाता है, सो उनकी याद में ये दिए जाते हैं। अब अवार्ड जो है ये इसको नोबेल प्राइज़ ऑफ एशिया बोला जाता है, 1957 में स्टार्ट किए गए थे। अवार्ड जो है वो मतलब कुछ लोगों को रिकॉग्नाइज करता है और ऑनर करता है उन इंडिविजुअल को जिन्होंने डिस्टिंक्शन अपने फील्ड में डिस्टिंक्शन अटेन की है। ये अवार्ड जो है बेसिकली फाइव कैटेगरीज में दिया जाता है। पहला जर्नलिज्म में दिया जाता है, गवर्नमेंट सर्विस के लिए दिया जाता है, पब्लिक सर्विस के लिए दिया जाता है, लिटरेचर के लिए दिया जाता है और क्रिएटिव कम्युनिकेशन के लिए दिया जाता है। सो, इसमें बेसिकली एक पर्सन, जो भी पर्सन इसको अवार्ड को जीतता है उसको एक सर्टिफिकेट देते हैं, एक मेडल देते हैं और साथ में एक रैमन मैग्सेसे का पोर्ट्रेट दिया जाता है और साथ में स्पेसिफिक प्राइज मनी तो होती ही है। अब ये प्राइस जो है ये सुथारिया चिम को दिया गया है, ठीक है, कंबोडिया की, तदाशी हटोड़ी जापान के इनको दिया गया है, बर्नाडेट मैड्रिड फिलीपींस से इनको दिया गया है और गैरी बेंचहबिब इनको दिया गया है। ये इंडो ये फ्रेंच ओरिजिन के फिल्म मेकर हैं इंडोनेशिया में, सो इनको दिया गया है। अब देख लेते हैं सुथारा चिम जो है ये फिफ्टी और fifty four year old Cambodian lady हैं। एक्चुअली इनको दिया गया है क्योंकि इन्होंने अपनी सारी लाइफ जो है वो डेडिकेट कर दी है खमेर रोग रजीम के जो सफरिंग पीपल हैं, जो भी पर्सन खमेर रोग रजीम से सफ़र कर रहे थे उन लोगों के उन लोगों के कॉज के लिए इन्होंने अपनी सारी लाइफ डिवोट की है। सथौरिया चिम जो है ये वो हर सेल्फ अल्ट्रा माओइस्ट खमेर रोग जो रजीम है उसकी एक सर्वाइवर रह चुकी हैं। एक्चुअल में एक अल्ट्रा माओइस्ट खमेर रोग रजीम रजीम जो थी ये कंबोडिया में आई थी नाइनटीन सेवेंटीज़ में, तो उस टाइम पे इन्होंने approximately one fourth of a quarter of Cambodian population जो है उसको किल कर दिया था, तो बहुत कम लोग बचे थे, ठीक है। तो वन थ्री फोर मतलब वन फोर्थ लोगों को तो उन्होंने ऐसे मास एग्जीक्यूशन से ही उनको स्टारवेशन के थ्रू उनको मार दिया था, ठीक है। तो जो बचे थे उनकी मतलब सर्विस में अपने आप को इन्होंने समर्पित किया है, तो इसलिए इनको अवार्ड दिया जा रहा है। नेक्स्ट बर्नाडेट मैड्रिड है।
ये 64 ईयर ओल्ड हैं, ठीक है, और इन्होंने डोमेस्टिक अब्यूज़ के विक्टिम्स को, ठीक है, अपनी जो लाइफ है उन्होंने डोमेस्टिक अब्यूज़ के विक्टिम्स को सेव करने के लिए लगा दी है। उन्होंने पहला फिलीपीन का चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर बनाया था 1997 से। ये मतलब जो फिलीपींस का फर्स्ट चाइल्ड प्रोटेक्शन सेंटर था, ठीक है, मनीला शहर में बनाया गया था ये, तो उसको ये हेड कर रहे हैं 1997 से अब तक, और इसमें मोर देन 27,000 चिल्ड्रंस को सर्व किया है, ठीक है, अभी तक। टडाशी हटोरी जो हैं ये जापानीज़ हैं, ये 58 ईयर ओल्ड जापानीज़ ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट हैं, मतलब आइज़ के डॉक्टर हैं। इनको फ्री आई सर्जरी, वियतनाम में फ्री आई सर्जरी करने के लिए इनको अवार्ड दिया जा रहा है because Vietnam में बहुत ज़्यादा कम स्पेशलिस्ट अवेलेबल हैं। उसके अलावा गैरी बेंच बैचे बैचेहिब को दिया जा रहा है नेक्स्ट प्राइज। ये 27 ईयर ओल्ड फ्रेंच एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट और फिल्म मेकर हैं, ठीक है। इन्होंने इंडोनेशिया के पोल्यूटेड वाटरवेज को क्लीन करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। बेंचेबिब और उनके जो ब्रदर हैं उन दोनों ने मिलके कायक और प्लास्टिक बोतल को मिला के, मतलब बैम्बू स्टिक, मतलब एक कायक बनाया है प्लास्टिक बॉटल्स को और बैम्बू को यूज़ करके, जिसको यूज़ करके इन्होंने वहाँ पे एक सिटारियम रिवर थी जो कि बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड थी उसको साफ़ किया है वहाँ से गार्बेज को पिक करके। सो ये था रैमन मैग्सेसे अवार्ड के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है कि इंडिया थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा by 2030। Recently State Bank of India ने अभी एक रिसर्च रिपोर्ट पब्लिश की है जिसमें लिखा है कि इंडिया 2029 आते आते इंडिया वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा। अब रिपोर्ट में है that India has gone through major structural transformation, कि इंडिया में बहुत ज़्यादा स्ट्रक्चरल ट्रांसफॉर्मेशन हुई है 2014 के बाद, जिसके पहले इंडिया टेंथ रैंक पे था, लेकिन अब इंडिया ने यूके को सरपास कर दिया है और वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी जो है वो उभर के आया है, ठीक है। और पॉसिबिलिटी है कि 2000 अगर ऐसा ही हमारा ग्रोथ रेट रहा तो बाय 2027 इंडिया जर्मनी को सरपास कर लेगा और 2029 जापान को सरपास कर लेगा। और इस टाइम पे अगर बात करें तो इंडिया फिफ्थ नंबर पे है, इससे ऊपर सिर्फ चार ही कंट्रीज़ हैं। सबसे पहले यूएस है, सेकंड नंबर पे China, then Japan, then Germany है, ठीक है। So this is about this news item. Next news item है जी ट्वेंटी एजुकेशन मिनिस्टर की मीटिंग के बारे में। जी ट्वेंटी एजुकेशन मिनिस्टर जो है ये एक मीटिंग कर रहे हैं बाली इंडोनेशिया में। सो इस मीटिंग का थीम है recovery, reimagine and rebuild stronger. So G twenty की प्रेसिडेंसी आपको पता है कि इंडोनेशिया के पास है अभी। इंडोनेशिया दिसंबर 2022 में इंडिया को हैंड ओवर कर देगा। इंडिया 2023 में जी ट्वेंटी का जो है प्रेसिडेंट होगा। अब क्या हाईलाइट्स हैं कि सारे के सारे एजुकेशन मिनिस्टर्स ने बोला है कि हमें म्यूचुअल एक्सपीरियंसेस को शेयर करना बहुत ज़रूरी है, हमें इकट्ठे मिल के वर्क करने की ज़रूरत है अगर हम चाहते हैं कि वर्ल्ड में जितने भी हमारे चैलेंजेस हैं उसको हमने एजुकेशन के थ्रू टैकल करना है, because education is panacea of all ills, you know, ठीक है। तो उसको अगर करना है तो हमें अपनी बेस्ट प्रैक्टिसेस को शेयर करने की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। उसके अलावा इंडिया ने एम्फेसाइज किया कि हमारी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है वो चार प्रिंसिपल्स, जी ट्वेंटी के चार प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस्ड है, access, equity, quality and affordability and accountability. हमने ये चार चीज़ें जो हैं हमने इंश्योर की हैं अपनी न्यू एजुकेशन पॉलिसी में। सो ताकि लोगों, बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा लर्निंग अपॉर्चुनिटी मिल सके और हम जी ट्वेंटी की शेयर्ड विजन को जल्दी से जल्दी फुलफिल करें। उसके अलावा India has highlighted rapid stride toward building a resilient and inclusive education and skilling ecosystem की इंडिया बहुत एफर्ट कर रहा है रेजिलिएंट इंक्लूसिव जो कि सबको एजुकेशन प्रोवाइड हो और स्किलिंग इकोसिस्टम की जैसी जो जो इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट होती है, जो जो स्किल्स की रिक्वायरमेंट होती है आने वाले टाइम में, तो उसके अकॉर्डिंग इंडिया अपने स्टूडेंट्स को स्किल कर रहा है। ठीक है, India has also given special emphasis to formalising early childhood care के ऊपर इंडिया वर्क कर रहा है। उसके अलावा डिफरेंटली एबल्ड चिल्ड्रन के लिए डिफरेंटली एबल्ड इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जा रहा है, उनकी नीड्स का ध्यान रखा जा रहा है। एग्री, सॉरी बूस्टिंग डिजिटल, ठीक है, एंड मल्टी मॉडल लर्निंग के ऊपर हमारा एम्फेसिस है। उसके अलावा हम स्किल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज कर रहे हैं। तो जी ट्वेंटी आपको पता ही है, पहले भी बताया है कि जी ट्वेंटी एक इनफॉर्मल ग्रुप है नाइनटीन कंट्रीज़ का और यूरोपियन यूनियन का। नाइनटीन कंट्रीज़ हैं, एक यूरोपियन यूनियन है। और जो आई एम एफ है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक जो है वो इसके रिप्रेजेंटेटिव हैं, ठीक है, मतलब वो इसमें रिप्रेजेंटेटिव्स की फॉर्म में प्रेजेंट है। जी ट्वेंटी में वर्ल्ड की लार्जेस्ट एडवांस इकोनॉमीज भी हैं और इमर्जिंग इकोनॉमीज भी हैं। ये जी ट्वेंटी कंट्रीज़ हैं, इसको देख लीजिएगा। उसके अलावा स्पेन जो है वो मेंबर नहीं है, न्यूजीलैंड मेंबर नहीं है, ठीक है, उसके अलावा स्पेन मेंबर नहीं है, लेकिन स्पेन जो है परमानेंट नॉन मेंबर इनवाइटी है जिसने इसके लीडर समिट तक को अटेंड किया था। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है कि आईएमएफ ने 2.9 बिलियन की डील की है, 2.9 बिलियन डॉलर देने की डील की है श्रीलंका को। आपको पता है कि श्रीलंका बहुत ज़्यादा हाई इकोनॉमिक क्राइसिस से जूझ रहा है, ठीक है। सो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने कम फॉरवर्ड किया है और उन्होंने हेल्प करने की कोशिश की है इकोनॉमिक क्राइसिस से बाहर आने के लिए श्रीलंका को। आईएमएफ ने अनाउंस किया है कि अगर अप्रूव हो जाता है तो 2.9 बिलियन यूएस डॉलर का लोन जो है श्रीलंका को दिया जाएगा, क्यों? ताकि श्रीलंका में मैक्रो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और क्रेडिट वर्थिनेस जो है उसको, उसको रिस्टोर किया जा सके और उसकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को बचाया जा सके। आईएमएफ और श्रीलंका के अथॉरिटीज़ के बीच में 48 मंथ का लोन का पैकेज होगा एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी के अंडर, जिसमें 2.9 बिलियन डॉलर दिए जाएंगे। हालांकि ये जो एग्रीमेंट है ये अभी प्रिलिमिनरी स्टेज पे है, अभी इसको अप्रूव नहीं किया गया है। अगर आईएमएफ का मैनेजमेंट और एग्जीक्यूटिव बोर्ड इसको अप्रूव कर देता है then only they दिया जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम मोहनजोदाड़ो के बारे में है, ठीक है। सो अभी बहुत ज़्यादा हैवी रेन्स आए हैं, फ्लड आए हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान की सिंध प्रोविंस में, ये मोहनजोदाड़ो बेसिकली क्या है, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन की एक साइट है, ठीक है। लार्जेस्ट साइट है इंडस वैली सिविलाइजेशन की, 5000 साल पुरानी साइट है, ठीक है। ये 2500, ठीक है, आईवीसी का टाइम पीरियड 2500 बिफोर क्राइस्ट बोला जाता है, तो 2500 ईयर पहले और 2200, मतलब ये हमारी जो है 2022 चल रहा है तो 2000 साल ये, तो अप्रॉक्सीमेटली 5000 पुरानी साइट है, 5000 साल पुरानी साइट है, ठीक है। हैवी रेन्स और फ्लड्स की वजह से यहाँ पे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है सिंध प्रोविंस में जो है, ठीक है। और उसके अलावा हैवी टोल आया है मोहनजोदाड़ो के ऊपर। मोहनजोदाड़ो एक 5000 पुरानी साइट है, 5000 साल पुरानी साइट है, ग्रुप ऑफ माउंट्स या एक मतलब एक बचा हुआ हिस्सा उस पुरानी मतलब एक आर्की मतलब उस पुराने समय का ये है, ठीक है। मोहनजोदाड़ो जो है इंडस रिवर के बैंक के ऊपर प्रेजेंट है, नदर्न सिंध में एक प्रोविंस है। पाकिस्तान सपोजली ये जैसे पाकिस्तान है तो यहाँ पे पाकिस्तान में है, जैसे ये अरब अरेबियन सी है, ये सिंध प्रोविंस है, सिंध प्रोविंस सदर्न पाकिस्तान में है और ये सिंध प्रोविंस के नदर्न हिस्से में है, ऊपरी हिस्से में है। मोहनजोदाड़ो का मतलब ही है माउंट ऑफ डेड और ये one of the oldest cities है वर्ल्ड की, ठीक है। Mohenjodaro was largest city of Indus Valley, Indus Valley civilization की लार्जेस्ट सिटी थी और इसका सबसे फेमस फीचर ये है कि यहाँ ये प्लान्ड सिटी है, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन की। यहाँ पे हाउसेस बने हुए हैं बहुत अच्छे, ग्रेट बाथ है, बाथरूम्स हैं, टॉयलेट हैं, ड्रेनेज सिस्टम है, ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी हैं। और इसका साइज़ जो है कंपैरेटिवली काफ़ी बड़ा है और इसमें पब्लिक बिल्डिंग्स के साइन हैं, ठीक है। और बताया जा मतलब ऐसे एविडेंसेस से ये क्लियर होता है कि यहाँ पे बहुत high level of social organisation कभी हुआ करती थी। आर्कियोलॉजिकल इंपॉर्टेंस जो है इसकी तब बढ़ी जब 1922 ने आर डी बनर्जी ने इसको विजिट किया। हड़प्पा के डिस्कवर, सबसे पहले जो साइट डिस्कवर हुई थी 1921 में हड़प्पा हुई थी। सो हड़प्पा के एक साल बाद 1922 में आर डी बनर्जी ने इसको देखा था और ये मोहनजोदाड़ो जो है डिस्कवर की गई थी, ठीक है। तो ये इसके बारे में है। इसकी लोकेशन देख लेते हैं, जैसे थोड़ी सी इंडस वैली साइट्स की मेजर, ये इंडस रिवर है जिसके चारों तरफ ये बनी हुई है, ये अरेबियन सी आपको पता है, ठीक है। ये इंडस रिवर है जिसके चारों तरफ ये सभ्यता बनी हुई थी। ये मोहनजोदाड़ो है जो कि सिंध प्रोविंस में है। ये हड़प्पा है ऊपर जो साहिवाल में है, पाकिस्तान के साहिवाल हिस्से में, आज इसको साहिवाल बोला जाता है इस एरिया को। राखीगढ़ी जो है ये इंडिया में है, हरियाणा में हिसार एरिया के पास है, जींद और हिसार के पास है बिल्कुल, ठीक है। उसके बाद कालीबंगा है जो, ये राजस्थान में एक साइट है, आजकल इस जिस एरिया में फॉल करती है हनुमानगढ़ में करती है आजकल। धोलावीरा जो है वो भुज एरिया में करती है और लोथल जो है वो अहमदाबाद में करती है, ठीक है, अहमदाबाद के पास फॉल करती है। सो ये इंडस वैली साइट्स के बारे में है। नेक्स्ट है फ्लोटिंग गैस टर्मिनल के बारे में। आपको पता है कि रशिया और यूरोपियन, यूरोप के थोड़े से रिलेशंस थॉ हो गए थे, तो यूरोपियन नेशन ने थॉ नहीं सॉरी कोल्ड हो गए थे यूक्रेन के क्राइसिस के बाद, तो यूरोपियन नेशन ने वहाँ से नेचुरल गैस लेना थोड़ा टाइम के लिए बंद किया था। सो अब एक्सचेंज ऑफ नेचुरल गैस जो है वो रशिया से यूरोप में नहीं हो रहा है, तो जिसके चलते यूरोपियन नेशंस जो हैं उन्होंने एक ऑल्टरनेटिव ढूंढा है। सो यूरोपियन नेशंस ने एक शॉर्ट टर्म फिक्स ढूंढा है नेचुरल गैस को रिप्लेस करने के लिए, because सर्दियाँ आ जाएंगी तो उस टाइम पे इनको नेचुरल अपने आप को मतलब थोड़ा एनवायरनमेंट को, अपनी कंट्री को चलाने के लिए इन अ सेंस की थोड़ा एटमॉस्फेयर को भी एनवायरनमेंट को मेंटेन करने के लिए, कोल्डनेस को मेंटेन करने के लिए नेचुरल गैस की बहुत रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है। सो इन्होंने अभी क्या है, कि क्योंकि रशिया से सप्लाई आ नहीं रही है तो एक एक नेचुरल गैस का एक उन्होंने ऑल्टरनेटिव ढूंढा है, मतलब उस नेचुरल गैस का कि उन्होंने रफली ट्वेंटी फ्लोटिंग टर्मिनल्स एस्टैब्लिश करने की बात की है कि सी के ऊपर बीस टर्मिनल एस्टैब्लिश किए जाएंगे। ये फ्लोटिंग टर्मिनल जो है ये लिक्विफाइड गैस के टैंकर्स होंगे इसमें, ठीक है। ये लिक्विफाइड गैस के जो टैंकर्स हैं उस गैस उसमें जो लिक्विफाइड गैस है, मतलब लिक्विड की फॉर्म में जो गैस है उसको गैस में ही कन्वर्ट किया जाएगा टैंकर में इटसेल्फ, मतलब उसी स्टेट में उसको कन्वर्ट कर दिया जाएगा। और इसमें क्या होगा कि कंप्लीट पोर्ट की रिक्वायरमेंट भी नहीं है, टैंकर्स में गैस को ही, लिक्विफाइड गैस को डायरेक्टली गैस में कन्वर्ट किया जाएगा, ठीक है। और ये जो फ्लोटिंग टर्मिनल्स हैं ये लिक्विफाइड नेचुरल गैस को रिसीव करेंगे, बाकी सारी कंट्रीज़ में इसमें आएगी, फिर यहाँ से ये जो डायरेक्टली जो है हीटिंग फ्यूल में इसको, ये लिक्विफाइड नेचुरल गैस को ही हीटिंग फ्यूल में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। इन अ सेंस कि बीच वाली स्टेज को ही इन्होंने एक काइंड ऑफ एक हॉप कर लिया है, उसको जंप कर लिया है। सो, लेकिन कुछ साइंटिस्ट ने वार्न किया है कि अगर मतलब ये यूरोप जो है ये इसी तरीके से नेचुरल गैस को यूज़ करता रहता है तो ये क्लाइमेट वार्मिंग के लिए अच्छा साइन नहीं है, because ये जो नेचुरल गैस है या ये जो हीटिंग फ्यूल है ये मीथेन रिलीज़ करता है, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ करता है, ठीक है। तो इसको जब प्रोड्यूस करते हैं, ट्रांसपोर्ट करते हैं या बर्न करते हैं तो इन तीनों प्रोसीजर से मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज़ होती है। तो इससे तो हम जो हमारा ग्लोबल वार्मिंग का टारगेट था कि हमें टू डिग्री से कम रखना है टेम्परेचर, वो कभी भी रीच नहीं हो पाएगा, मतलब उसके विद रिस्पेक्ट टू भी एक हार्मफुल चीज़ है ना। सो द फ्लोटिंग टर्मिनल जो है ये मतलब ना चाहते हुए भी एक लॉन्ग टर्म सप्लाई बन जाएंगे यूरोप को, मतलब अगर डेकेड्स के लिए नहीं तो कुछ सालों के लिए तो ये एक सेटबैक हमें देंगे ही। इससे हम एमिशन रिडक्शन के एफर्ट जो हैं उनको भी एक सेटबैक मिलेगा। और फ्लोटिंग टेक्नोलॉजी जो है ये प्रोडक्शन, लिक्विफैक्शन और स्टोरेज ऑफ नेचुरल गैस को सी पे ही पॉसिबल करवा देती है कि आपको फालतू में कोई पोर्ट या ऐसा सब बनाने की ज़रूरत नहीं है, सी के ऊपर ही आप इसको प्रोड्यूस कर सकते हो, इसको लिक्विफाई कर सकते हो, वहीं पे स्टोर करके डायरेक्टली फ्यूल में कन्वर्ट करके सप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लास्ट न्यूज़ आइटम जो है वो है जेमिनी नॉर्थ टेलीस्कोप के बारे में। जेमिनी नॉर्थ टेलीस्कोप जो है ये हवाई में है। इसने अभी brilliant images of brilliant images capture की हैं। कौन सी? कि दो स्पाइरल गैलेक्सीज हैं जो कि आपस में मतलब इंटरेक्ट कर रही हैं और ये क्लैश की हैं और धीरे धीरे ये मर्ज कर जाएंगी और एक गैलेक्सी मतलब एक कॉमन बन जाएंगी। कौन सी स्पाइरल गैलेक्सीज हैं? N G C four five six eight, N G C four five six seven. ये जो है इन दोनों ने एंटेंगल किया है अपने म्यूचुअल ग्रेविटेशनल फील्ड के चलते एंड ये इवेंचुअली कंबाइन कर जाएंगी और एक सिंगल एलिप्टिकल गैलेक्सी बना लेंगी। और ये प्रोसीजर पाँच फाइव हंड्रेड मिलियन ईयर्स इसको लग जाएंगे अप्रॉक्सीमेटली, इतनी जल्दी नहीं होगा, फाइव हंड्रेड मिलियन ईयर्स में होगा। जेमिनी नॉर्थ टेलीस्कोप जो है ये one of the twin telescope है। Actually basically Gemini north telescope जो है ना, ठीक है, ये इंटरनेशनल जेमिनी ऑब्जर्वेटरी का पार्ट है। जेमिनी इंटरनेशनल ऑब्जर्वेटरी जो है इसके अंडर दो टेलीस्कोप आते हैं, ठीक है। उनमें से एक जो टेलीस्कोप है जेमिनी नॉर्थ टेलीस्कोप जो नॉर्थ पोल पे है, नॉर्थ वाली साइड में है, वो मोनाकिया हवाई में है, ठीक है।
ये जो है ऑप्टिकल इंफ्रारेड टेलीस्कोप है ये, इसको US National Science Foundation NSF NOIRLab जो है इसको वो ऑपरेट करती है। ये टेलीस्कोप जो है ये इसलिए बनाया गया था, मतलब एक मतलब कि एक डॉर्मेंट वोल्केनो के ऊपर इसको इसलिए बनाया गया था, था ताकि जो वोल्केनो के ऊपर बहुत अच्छी एटमॉस्फेरिक कंडीशन होती है, क्लाउडलेस स्काई होता है, स्टिल एयर होती है, क्योंकि पैसिफिक रीजन में है हवाई तो वहाँ पे बहुत शांत एयर है, मतलब इन द सेंस कि बहुत स्टेबल एटमॉस्फेरिक कंडीशंस हैं, तो जिसकी वजह से इसको four to one four metre की हाइट के ऊपर ड्राई स्टेबल एयर वाली कंडीशंस में बनाया गया था ताकि इन चीज़ों का भी फ़ायदा लिया जा सके। 2002 से जेमिनी नॉर्थ जो है, Gemini North telescope has been known as Frederick C Gillett North Gemini North telescope. इसका नाम थोड़ा सा ये किया गया है, इसको ये बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो इंटरनेशनल जेमिनी ऑब्जर्वेटरी है, ठीक है, इसमें दो टेलीस्कोप्स हैं 8.1 मीटर की लेंथ वाले, Gemini North telescope and Gemini South telescope. North telescope जो है ये एक डॉर्मेंट वोल्केनो है मोनाकिया हवाई आइलैंड के ऊपर, नदरन हेमिस्फीयर में, ये उसके ऊपर है। और साउथ वाला टेलीस्कोप जो है सीरो टोलोलो के ऊपर है, ये एक इंटर अमेरिकन ऑब्जर्वेटरी है सीरो पेंचोन के ऊपर, ठीक है, चाइल में है ये, सदर्न हेमिस्फीयर में, चाइल साउथ अमेरिका की ये कंट्री है, वहाँ पे है, ठीक है। और अब बेसिकली इसका जो जेमिनी ऑब्जर्वेटरी है इंटरनेशनल, इसका जेमिनी इंटरनेशनल ऑब्जर्वेटरी है, इसका हेडक्वार्टर हीलो हवाई में है, ठीक है, university of Hawaii Hilo's university park में है ये, ठीक है। अब दो टेलीस्कोप जो हैं, the two telescope have been optimised optimised for observation at infrared wavelength. तो ये जो टेलीस्कोप हैं दोनों, ये इंफ्रारेड वेव्स को यूज़ करते हैं, इन द सेंस कि ये इंफ्रारेड रेंज में देख सकते हैं। और इंफ्रारेड जो वेव होती है one of the finest quality of watching और सीइंग एन ऑब्जेक्ट है, ठीक है। और ये जो इसके मतलब इसके जो मिरर्स हैं, ठीक है, observation at infrared wavelength and by having primary mirror, और इसमें जो मिरर्स हैं ना, जो इसके टेलीस्कोप के जो मिरर्स हैं, उनको अब मिरर्स को क्या है कि दो तरीके से कोटिंग की जा सकती है, या तो उनको एल्यूमिनियम के साथ कोटिंग किया जा सकता है, ठीक है, या फिर उसको क्या करते हैं कि उसको सिल्वर के साथ कोटिंग किया जा सकता है। अब ये जो मिरर्स हैं इसको सिल्वर के साथ कोटिंग किया गया है, क्योंकि एल्यूमिनियम से अगर कोटिंग करते हैं ना तो उसमें थर्मल जो इंफ्रारेड रेडिएशन यूज़ होती है ना, वो काइंड ऑफ कहीं ना कहीं एमिट हो जाती है, इन द सेंस कि मतलब वो फोकस नहीं हो पाती है। लेकिन सिल्वर कोटिंग में बहुत कम एमिटेंस होती है कि it do not emit any thermal infrared radiation, तो थर्मल इंफ्रारेड इंफ्रारेड रेडिएशन को ये एमिट नहीं करती है, ठीक है, जिसके चलते ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। Both Gemini telescope have been design to excel a wide variety of optical infrared capabilities. तो इनकी कैपेबिलिटी बहुत वाइड रेंजिंग है, बहुत वेराइटी ऑफ इमेजेस ये कैप्चर कर सकते हैं और स्टडीज़ में यूज़ होते हैं। By incorporating technology such as laser guide, star adaptive optics and multi-object spectroscopy, astronomers in the Gemini partnership explore the universe in unprecedented depth and detail. क्योंकि इसमें बहुत फाइन टेक्नोलॉजी, आपको टेक्नोलॉजी याद करने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट ये देखो कि इसमें बहुत फाइन टेक्नोलॉजीज यूज़ की गई हैं जिसके चलते जो ये जो जेमिनी टेलीस्कोप है ये बहुत डीप इनटू द स्पेस देख सकता है और जिस भी ऑब्जेक्ट को स्टडी करता है उसको बहुत डीपली इन डेप्थ स्टडी कर सकता है डिटेल में, ठीक है। सो और इसके बेसिकली ये है जेमिनी टेलीस्कोप, ये इसका फोटो है, ठीक है, ऐसा कुछ दिखने में लगता है ये, ठीक है। इसके जो मिरर्स हैं उसको सिल्वर कोटिंग है, ये सब आपको दिख ही रहा है, ठीक है। और ये मोना किया के ऊपर है। अभी जो ट्विन टेलीस्कोप है इन ये बोथ हेमिस्फीयर्स में है, तो जिसके चलते क्या है कि ये जो पार्टिसिपेंट मेंबर्स हैं, जो भी मेंबर कंट्रीज़ हैं इसमें, उनको एक ब्रॉडर एक्सेस देती है, मतलब कि वो पूरे के पूरे ग्लोब के चारों तरफ देख सकते हैं, ठीक है, मतलब वो हर जगह पे सारे के सारे एंटायर स्काई को कवर कर सकते हैं। And to provide best images, best images, best quality की इमेजेस जो है ग्राउंड से किसी टेलीस्कोप से जो ली जाती हैं तो वो इसी से होती हैं। So best images, image quality possible from the ground is given by this size of telescope only, and also to provide cleanest possible images. So ये क्लीनेस्ट पॉसिबल, uh, टेलीस्कोप्स हैं जिसमें कम से कम, मतलब बहुत ज़्यादा कम उसमें, uh, नॉइस होती है, इन द सेंस कि बहुत ज़्यादा कम उसमें कोई और कंपोनेंट होता है, और क्लियर और क्लीनेस्ट इमेजेस जो हैं हमें देखने को मिलती हैं। This was about Gemini telescope. I hope you people like this. This was from today's current affair, ठीक है। नेक्स्ट Current Affairs के साथ नेक्स्ट टाइम मिलते हैं, और इसका पीडीएफ जो है telegram channel पे डाल दिया जाएगा, और telegram channel में इसके विद रिस्पेक्ट टू क्वेश्चंस भी डिज़ाइन किए गए होते हैं एक्सपर्ट फैकल्टी द्वारा। तो प्लीज़ चैनल को ज्वाइन कीजिए, telegram channel को ज्वाइन कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, and also subscribe to Civils Maestro. Thank you so much.